Hi guys, welcome back. और भोला और दसरा जो कि कल रिलीज़ होने जा रही हैं, दोनों की एडवांस बुकिंग्स जो हैं अपडेट हो गई हैं। लेकिन जिसमें मैं आपको इतना ये बता देती हूँ कि भोला की तरफ से शॉक वेव्स, भोला की तरफ से शॉक वेव्स निकल कर आ रही हैं। जो एडवांस बुकिंग्स हैं वो सुनने के बाद सब जगह सन्नाटा छाया हुआ है, किसी को कोई खबर नहीं है कि इस तरीके की रिपोर्ट्स भोला की तरफ से क्यों आ रही हैं। They are really shocking and surprising. Looking at the factor कि अभी से कुछ महीने पहले Ajay Devgan और तब्बू की दृश्यम 2 जो है उसने इतनी भारी कलेक्शन करके दिखाई थी, वर्सेस दसरा की बात करते हैं अगर, तो दसरा सरप्राइज कर रही है, दसरा रोज़ सरप्राइज कर रही है। फैंस जो हैं वो रोज़ सरप्राइज कर रहे हैं, दिखा रहे हैं कि नानी शायद बड़े स्टार हैं Ajay Devgan से, क्योंकि नंबर्स जब आप जानेंगे तो आप हिल जाएंगे, क्योंकि लोगों को भी समझ नहीं आ रहा, हमको भी समझ नहीं आ रहा कि ये नंबर जो है ऐसे कैसे आ रहा है। जबकि जो बज़ क्रिएट किया गया था शुरू में, भोला का जो बज़ था वो देखकर लगता था कि भाई साहब बहुत ही बड़ी ओपनिंग लेगी फिल्म, कम से कम 30 करोड़ की ओपनिंग लेगी। लेकिन आज की सच्चाई, आज की सच्चाई जो फिल्म से एक दिन पहले रिलीज़ होने से एक दिन पहले है, उसको देखकर लोगों के पैरों तले ज़मीन खिसक गई है। तो इसमें जो लोग ये सोच रहे हैं कि मैं सपोर्ट नहीं कर रही हूँ, तो मैं उनको सिर्फ इतना बताना चाहती हूँ, these are real numbers. यहाँ पे मैं आपसे सिर्फ नंबर्स शेयर कर रही हूँ, ये मेरी तरफ से कोई अनसपोर्ट या सपोर्ट वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। नंबर्स आएंगे, अच्छे नंबर्स आएंगे, मैं वो भी शेयर करूँगी। दसरा की तरफ से भी नंबर्स जो आ रहे हैं वो मैं रियल नंबर्स आपको बता रही हूँ, ये सच में हो रहा है। इस वक्त जो नंबर्स आ रहे हैं, ऑडियंस का मूड सीरियसली आप इस वक्त कोई समझ ही नहीं सकता कि ऑडियंस क्या देखना चाहती है। और कई सारे फैक्टर्स ऐसे हैं कि भोला की जो नंबर्स हैं वो इतने शॉकिंग आ रहे हैं। तो क्या नंबर्स हैं, क्या फैक्टर्स हो सकते हैं, दोनों भोला और दसरा दोनों की बात करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखिएगा, चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए। तो जी हाँ, भोला की बात करते हैं हम सबसे पहले, क्योंकि ये एक ऐसा टॉपिक है, एक ऐसा नंबर है जो देखकर किसी ने, जब फिल्म ने टीजर रिलीज़ किया था मेकर्स ने, जब आ, हमने ट्रेलर देखा था, तब भी लोगों में इतना बज़ था कि भाई साहब ऐसा एक्शन होने वाला है, हॉलीवुड स्टाइल एक्शन होगा जो हम देखेंगे। लेकिन जो कहानी आज की दिख रही है वो बिल्कुल पासा पलट चुका है, बिल्कुल पासा पलट चुका है। तो नंबर्स मैं आपसे सबसे पहले शेयर करती हूँ भोला के, जो अपडेटेड नंबर्स आ रहे हैं वो मैं आपको टिकट सोल्ड एंड कलेक्शंस दोनों चीज़ें बताती हूँ। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं थ्री डी की, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर वर्जन इसका चल रहा है, क्योंकि ये एक एक्शन मूवी है, अपने सिर्फ विजुअल इफेक्ट्स पर, सीजीआई पर ये फिल्म खेल रही है, क्योंकि कहानी सबको पता है कि ये कैथी की रीमेक है, तमिल फिल्म कैथी की रीमेक है। सो कहानी से एक्सपेक्टेशंस लोगों को नहीं है, लोग विजुअल एक्सपीरियंस देखना चाहते हैं। तो थ्री डी का अगर मैं आपको नंबर बताती हूँ, ये कल रात तक का नंबर है, इस number of tickets sold is 21,000 tickets that have been, that have been sold till last night. और जो एवरेज टिकट प्राइस है वो पहले से काफ़ी कम हो गया है, इज़ 245 रुपीज़। जी हाँ, पहले ये 350, 370 तक टच कर रहा था, अब 245 तक मेकर्स ने कर दिया है। उसके बाद जो टू डी वर्जन है, इसकी टिकट सोल्ड इतनी शॉकिंग है, क्योंकि ये एक ऐसी, ऐसा सेगमेंट होता है टू डी जो हर जगह चलता है, टू डी में ही हर फिल्म लोग देखना चाहते हैं, सबसे इकोनॉमिकल क्लास होती है। लेकिन इसमें जो नंबर ऑफ टिकट सोल्ड है is 7,130 ticket sold, which means the number of advance booking collection from two D is seventeen lakhs forty six thousand only.
अब ये जो नंबर है ये सारा वॉक इन पर डिपेंड करेगा। कल अगर कुछ होना होगा, कुछ बढ़ना होगा, ऑब्वियसली वो कल ही बढ़ेगा। टू डी से एक्सपेक्टेशंस आज ज़्यादा न रखिएगा क्योंकि थ्री डी ही इसका वर्जन है जो सबसे आगे बढ़ रहा है। I max four D और फोर डी एक्स जो है वर्जन्स, ये I max three D और फोर डी एक्स वर्जन्स जो हैं ये दोनों ऐसे वर्जन्स हैं जो बहुत महंगे, जिनकी टिकट प्राइस है सात सात सौ, सात सौ, आठ सौ तक की टिकट प्राइस है रात के शोज़ में। तो आप समझ सकते हैं कि जब टिकट प्राइस इतनी ज़्यादा है तो कलेक्शन ज़्यादा आएगी, लेकिन, लेकिन इनके जो स्क्रीन, जो सीट्स होती हैं और स्क्रीन्स होती हैं वो बहुत कम होती हैं। तो मैं आपको पहले I max three D का बताती हूँ। Number of tickets sold shockingly is only 1000 tickets that have been sold as far अभी तक, और जो इसकी कलेक्शन है वो है six lakhs ten thousand only. इसके बाद दूसरा शॉक सुनिए, फोर डी एक्स जो है इसकी number of ticket sold is nine twenty two tickets only, हज़ार टिकट्स भी नहीं ये क्रॉस कर पाई है, और जो कलेक्शन है वो पाँच लाख छः, छः हज़ार इसका नंबर है। अब इसका अगर मैं सारा राउंड ऑफ टोटल मैं अगर आपको बता दूं, इस वक्त जो है जितना भी रात में बढ़ा होगा वो पता नहीं है, लेकिन जो अभी रात तक का फिगर आया है वो ये है, is 89 lakhs is the only total figure advance booking collection for Bholaa, only one day to go. Now just imagine, crore तक भी इस फिल्म ने अभी तक क्रॉस नहीं किया है। कहाँ बातें हो रही थी 10 करोड़ की, ये एडवांस बुकिंग जो है वो 10 करोड़ तक जाएगी, ऐसा कहीं से भी होता हुआ मुझे नज़र नहीं आ रहा। इसके बाद प्रिडिक्शन की बात करेंगे और कुछ रीजंस जो हो सकते हैं उसकी बात करेंगे। पहले दसरा की जो कलेक्शन, जो एडवांस बुकिंग कलेक्शन है, टिकट सोल्ड है, वो मैं आपको बता देती हूँ राउंड ऑफ करके कि दसरा यार, दसरा के फैंस, नानी के फैंस ने जो कमाल करके दिखाया है, अनबिलीवेबल is unbelievable. तो दसरा की जो total number of collections till last night हैं, advance booking collection amount is two crore ten lakhs, एक लाख क्या दो करोड़, एक करोड़ क्या दो करोड़ तक पहुंच गए हैं ये लोग। कल ही मैंने आपसे बोला था दोपहर को कि ये वन करोड़ फिफ्टी लैक्स तक दोपहर तक पहुंच जाएगी। कल रात तक भी जो नंबर्स अर्ली एस्टिमेट्स आ रहे थे वो इसके अबव ही आ रहे थे, और अब देखिए रात को जो अपडेट हुआ है, मतलब रात रात में फिर से नानी के फैंस ने कमाल करके दिखाया है और ये दो करोड़ दस लाख की फिगर तक पहुंच चुकी है। अब आज का आखिरी जो दिन है भाई, ये स्पीड चलती रही तो मेरे हिसाब से जो इनकी एडवांस बुकिंग आएगी वो तीन साढ़े तीन करोड़ से कम की नहीं होगी। हो सकता है इससे थोड़ा बहुत वेरिएशन हो, बट एक्सपेक्टेशन मेरी हाई है नानी की फिल्म से। So number of ticket sold only in Telugu version two D is one lakh, one lakh ticket sold versus Bholaa जिसकी जो total number of ticket sold is thirty thousand only. Now can you say that Nani is a bigger star than Ajay Devgan? यहाँ पर देखकर, नंबर्स में देखकर इस वक्त यही लग रहा है। फैंस को बुरा बिल्कुल ना माने फैंस, मैं यही बोलना चाहती हूँ बार बार, ये सिर्फ नंबर्स रियलिटी हैं इस वक्त। अगर आपको बुरा लग रहा है तो प्लीज़ जाइए टिकट्स बुक कीजिए Ajay Devgan की फिल्म की। आपका जो सुपरस्टार है इस वक्त आपकी मदद मांग रहा है तो जाइए उनकी मदद कीजिए। इस वक्त के नंबर्स, लेकिन सच्चाई सिर्फ यही है। अब बात करते हैं Advance booking के हिसाब से जो कलेक्शंस लोग प्रिडिक्ट कर रहे हैं, अब यहाँ पर बात आती है सारी कि डे वन कलेक्शंस की जो प्रिडिक्शंस आ रही हैं, वो कई लोग ऐसी बातें कर रहे हैं, हवा में बातें कर रहे हैं कि भैया जब जिस फिल्म भोला की अभी तक एडवांस बुकिंग जो है एक करोड़ क्रॉस नहीं करी है, वो फिल्म कैसे बीस करोड़ की डे वन ले सकती है? I don't I don't understand ये लॉजिक कहाँ से आया। मेरे हिसाब से मैं आपको बिल्कुल सही इस वक्त बताना चाहती हूँ, एंड this is गलत सपने नहीं दिखाना चाहती, सिर्फ और सिर्फ सच्चाई के बेस पर बताना चाहती हूँ कि इस वक्त ये कलेक्शन देखकर लगता है कि यार दस करोड़ भी बमुश्किल डे वन कर पाएगी ये फिल्म, दस करोड़ डे वन भोला बमुश्किल कर पाएगी, अगर कर लिया तो चमत्कार हो जाएगा। लेकिन हाँ, इतना मैं ज़रूर बताना चाहती हूँ, अगर कंटेंट में दम हुआ, विजुअली अगर इस इस फिल्म ने इंप्रेस कर दिया लोगों को डे वन में, तब मज़ा आ जाएगा, तब ये लेगी जंप के बाद जंप, और वीकेंड में जो है इस ये अपना सारा जो लॉस हुआ है ना ये एडवांस बुकिंग वाला, सब कुछ रिकवर कर लेगी। मेरे हिसाब से जो डे वन प्रिडिक्शन मेरी है भोला की, that is less than ten crore rupees. मुझे लगता है इससे टेन करोड़ से ऊपर नीचे थोड़ी बहुत रह सकती है तो होगी, दस करोड़ से ऊपर नहीं जा सकती है डे वन देखकर। और वहीं दसरा की बात करें, मेरे ख्याल से नानी की सबसे बड़ी फिल्म रहेगी, सबसे बड़ी ओपनिंग लेगी ये, नानी की पहली फिल्म ऐसी होगी जो सबसे बड़ी ओपनिंग लेगी। और मेरे हिसाब से एडवांस बुकिंग्स देखकर ऐसा लग रहा है नॉर्दर्न स्टेट्स में भी अगर यही स्क्रीन्स इसको मिल गई तब ये आराम से बारह करोड़, दस बारह करोड़ ये आराम से करेगी। और ये नानी के लिए बड़ी बात है क्योंकि ये ये साउथ के स्टार हैं और ये कोई ऐसे बहुत एक्स्ट्रा विगेंजा वाले स्टार नहीं है, नेचुरल स्टार नानी, इनकी फैंडम जो है वो बहुत लॉयल है, वो हमको देख के लग रहा है एडवांस बुकिंग्स। रीजंस क्या हो सकते हैं भोला के इस फेलियर के, एडवांस बुकिंग फेलियर के ही बोलूँगी मैं। सबसे बड़ा रीज़न जो है जो लोग साइट नहीं कर रहे हैं यहाँ पे, वो ये है कि क्लोजिंग टाइम चल रहा है थर्टीएथ ऑफ मार्च। ये मेकर्स को पता होगा I am sure कि ये क्लोजिंग टाइम जो है ये बहुत क्रूशल होता है, लोग बहुत बिजी होते हैं, लोगों को सर फेंक के काम हो रहा होता है उस वक्त, ऑफिस का काम, ये काम, वो काम, सब कुछ करना होता है। तो थर्टीएथ ऑफ मार्च जो है क्लोजिंग टाइम है। दूसरी चीज़ है फेस्टिविटीज़, रम, रमज़ान और नवरात्रि दोनों चीज़ें साथ में चल रही हैं। और एक और रीज़न ये है कि कैथी की रीमेक है, लोगों ने कैथी देखी हुई है, लोग आराम से अभी भी बैठकर हिंदी में ओरिजिनल कैथी आज भी देख सकते हैं, तो ये एक रीज़न हो सकता है। तो विजुअल एक्सपीरियंस के लिए सिर्फ जो है लोग इतना पैसा, पाँच सौ रुपये की टिकट, सात सौ रुपये की टिकट, आठ सौ रुपये की टिकट क्या खर्च करेंगे, ये एक बड़ा सवाल है और ये रिव्यूज़ पर डिपेंड करता है। सो, ये कुछ रीजंस हो सकते हैं भोला के इस वक्त जो इम्पैक्ट कर रहा है। Let's wait and watch, आज का आखिरी दिन बचा है, उम्मीद नहीं छोड़नी है, उम्मीद पे दुनिया कायम है। Let's see आज भोला क्या कमाल करती है। थोड़ी उम्मीद मैं भी रखना चाहती हूँ, मैं भी चाहती हूँ कि अगर किसी ने मेहनत की है, पैसा लगाया है, तो उस पैसे का हमको रिजल्ट देखने को मिले। बाकी कल रिव्यूज़ पर डिपेंड करेगा कि कल क्या होने वाला है भोला के साथ। Let's wait and watch. आज रात की अपडेटेड फिगर्स मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ आज रात को। बाकी if you like this video, give it a thumbs up, don't forget to share it and don't forget to subscribe to my channel which is called StorifyingShit.